दृश्य एक, संदेहास्पद मंत्री। शानदार मुगल दरबार में सम्राट Akbar अपने सिंहासन पर बैठे थे और अपने प्रजा की समस्याओं और याचिकाओं को ध्यान से सुन रहे थे। उनके दाहिनी ओर उनके प्रिय मंत्री Birbal बैठे थे, जिनकी चतुराई और समस्या सुलझाने की क्षमता ने कई रहस्यों को सुलझाया था। लेकिन दरबार में कई लोग उनसे जलते थे, विशेषकर मंत्री जीवन। एक दिन दरबार के समापन के बाद मंत्री जीवन ने Akbar से संपर्क किया। महाराज, आपकी सेवा में क्या आपको नहीं लगता कि Birbal कुछ ज्यादा ही अपरिहार्य हो गए हैं? क्या पता वो कुछ राज छुपा रहे हों। Akbar ने एक भान ऊपर उठाए। Birbal कोई राज छुपा रहे हैं? ये तो हास्यास्पद है जीवन। लेकिन जीवन ने Akbar के मन में शक का बीज बो दिया। दृश्य दो, Birbal का गायब होना। अगली सुबह जब दरबार लगा तो Akbar ने देखा कि Birbal गायब हैं। उन्होंने थोड़ी देर इंतजार किया, लेकिन Birbal नहीं आए। Birbal कहाँ हैं? उन्होंने पूछा। जीवन ने आश्चर्य का नाटक करते हुए फुसफुसाया, शायद वो आपसे छुप रहे हैं महाराज, या हो सकता है कि वो किसी मुसीबत से बचने के लिए गायब हो गए हों। ये सुनकर Akbar को चिंता होने लगी। उन्होंने तुरंत अपने शाही रक्षकों को बुलाया और आदेश दिया कि महल और शहर का कोना कोना खोजा जाए, लेकिन Birbal का कोई अता पता नहीं मिला। दिन सप्ताहों में बदल गए और पूरे दरबार में चिंता बढ़ने लगी। Akbar का मन बेचैन हो गया और उनके दिमाग में संदेह घर कर गया। दृश्य तीन, हवा में संदेश। एक रात Akbar अकेले महल की बालकनी पर खड़े होकर आकाश की ओर देख रहे थे। तभी उन्हें एक हल्की सी ठंडी हवा का झोंका महसूस हुआ, जो मानो किसी की फुसफुसाहट के साथ आए। Akbar! Akbar चौंक गए और चारों ओर देखा। वहां कोई नहीं था। Akbar, तुम्हारा जवाब पूर्व की ओर के जंगल में है, हवा ने फिर से फुसफुसाया। Akbar ने बिना समय गंवाए अपने रक्षकों को बुलाया और सच्चाई जानने के लिए जंगल की ओर चल पड़े। दृश्य चार, रहस्यमयी साधु। जंगल घना और भयानक था, जिसमें चारों ओर धुंध फैली हुई थी। घंटों की तलाश के बाद Akbar और उनके रक्षक जंगल के भीतर एक छोटे से झोपड़ी तक पहुंचे। बाहर एक बूढ़ा रहस्यमयी साधु बैठे थे, जिनकी आंखें बंद थीं और वे धीरे धीरे मंत्रोच्चार कर रहे थे। स्वागत है सम्राट Akbar, साधु ने कहा, मानो उन्हें पहले से पता था कि वो आने वाले हैं। Akbar की आंखें खुली रह गईं। क्या आपको पता है कि मेरा मंत्री Birbal कहाँ है? साधु ने सिर हिलाते हुए कहा, Birbal तुम्हारे पास ही हैं, लेकिन तुम्हें उन्हें पाने के लिए अपनी योग्यता साबित करनी होगी। साधु ने Akbar को तीन स्क्रॉल पांडुलिपि दिए। इन स्क्रॉल में तीन पहेलियां हैं। इन्हें सुलझाओ और Birbal का रास्ता तुम्हारे सामने प्रकट होगा। Akbar ने स्क्रॉल को स्वीकार किया और चुनौती के लिए तैयार हो गए। दृश्य पाँच, तीन पहेलियां। एक एक कर Akbar ने स्क्रॉल खोले। प्रत्येक स्क्रॉल में एक पहेली थी, जिसने उनके बुद्धिमान मन को भी सोचने पर मजबूर कर दिया। पहली पहेली वफादारी के बारे में थी, जो Akbar को उन अनेक मौकों की याद दिलाई जब Birbal ने उनकी रक्षा के लिए अपनी जान जोखिम में डाली थी। उन्होंने समझ लिया कि इसका उत्तर वफादारी ही है। दूसरी पहेली में त्याग का संकेत था, जो उन्हें याद दिलाता था कि कैसे Birbal ने राज्य के कल्याण के लिए अपने सुख आराम का बलिदान कर दिया था। अंतिम पहेली सबसे कठिन थी, इसमें हंसी के भीतर छुपी बुद्धि की बात की गई थी।
Akbar को समझ आया कि यह Birbal का स्वभाव था, उनकी हाजिर जवाबी और हास्य बुद्धि, जिसने कई समस्याओं को सुलझाया था। जैसे ही Akbar ने प्रत्येक पहेली का उत्तर दिया, स्क्रॉल हल्की सी रोशनी में बदल गए और आगे का मार्ग दिखाने लगे। दृश्य छह, छुपी हुई गुफा। रोशनी से बने मार्ग का अनुसरण करते हुए Akbar और उनके रक्षक एक गुप्त गुफा तक पहुंचे, जो एक बड़े पत्थर से ढकी हुई थी। गार्ड्स की मदद से Akbar ने पत्थर हटाया और एक अंधेरी सुरंग को देखा जो गहराई में जा रही थी। गुफा के अंदर एक ठंडी हवा महसूस हुई और उनके कदमों की गूंज से माहौल और भी रहस्यमयी हो गया। आखिरकार वे एक कक्ष में पहुंचे, जहां एक पत्थर पर शांति से बैठे हुए Birbal दिखाई दिए। Birbal, Akbar ने खुशी से चिल्लाते हुए उनकी ओर दौड़ लगाए। Birbal ने शांत मुस्कान के साथ सिर उठाया। महाराज, मुझे पता था कि आप जरूर आएंगे। Akbar की उलझन और राहत साथ मिल गई। लेकिन हुआ क्या, तुम क्यों गायब हो गए थे? दृश्य सात, Birbal का खुलासा। Birbal ने समझाया, मुझे संदेह था कि दरबार में कोई मेरे खिलाफ साजिश कर रहा है। मुझे सच्चाई का पता लगाने के लिए गायब होना पड़ा। ये साधु मेरे सहयोगी हैं, उन्होंने इस रहस्य का निर्माण किया ताकि आप यहाँ पहुँच सकें और मैं आपको सब कुछ सुरक्षित तरीके से बता सकूं। Akbar की आंखों में समझदारी की झलक आई। तो ये सब साजिश का पर्दाफाश करने के लिए था। Birbal ने सिर हिलाते हुए कहा, हाँ, और मुझे विश्वास है कि इसके पीछे मंत्री जीवन का हाथ है। उन्होंने आपके मन में मेरे प्रति संदेह डाला, ये जानते हुए कि आप मेरी वफादारी पर सवाल उठाने लगेंगे। Akbar की आंखों में गुस्सा भर गया। उन्हें राहत मिली कि Birbal वापस आ गए, लेकिन जीवन की धोखेबाजी पर क्रोध भी आया। दृश्य आठ, दरबार में वापसी। Akbar और Birbal महल लौट आए। जीवन, जो उनकी वापसी से अनजान था, दरबार में Birbal के बारे में और अफवाहें फैला रहा था। लेकिन जब उसने Akbar और Birbal को एक साथ दरबार में प्रवेश करते देखा, तो उसका चेहरा फक सफ़ेद हो गया। मंत्री जीवन, Akbar की आवाज़ गूंजी, तुमने मेरे सबसे वफादार मंत्री के खिलाफ षड्यंत्र रचकर दरबार का विश्वास तोड़ा है। तुम्हें राज्य से तुरंत निष्कासित किया जाता है। जीवन घुटनों पर गिर पड़ा और दया की भीख मांगने लगा, लेकिन Akbar का निर्णय अडिग था। दृश्य नौ, पुनर्मिलन। पूरे दरबार ने खुशी के साथ Birbal का स्वागत किया, जो फिर से अपनी जगह पर बैठ गए। एक शरारती मुस्कान के साथ Birbal Akbar की ओर झुककर फुसफुसाए, महाराज, लगता है मेरी छोटी सी यात्रा सफल रही। Akbar ने हंसते हुए कहा, सचमुच Birbal, मुझे समझना चाहिए था कि केवल तुम ही रहस्य को एक रोमांचक अनुभव में बदल सकते हो। और इस प्रकार महल में गूंजती हंसी के साथ Birbal के रहस्यमयी गायब होने की कहानी समाप्त हुई, जिससे दरबार को राहत और मनोरंजन दोनों मिला। धन्यवाद Akbar के प्रिय मंत्री की चतुराई का। ये कहानी Akbar और Birbal की प्रसिद्ध दोस्ती के रहस्य, हास्य और रोमांच को जीवंत करती है। Akbar और Birbal की यह कहानी है जिसमें रहस्य, रोमांच और हंसी मजाक का तड़का है। एक दिन Akbar ने अपने दरबार में एक अजीब घोषणा की कि उसने अपने महल के आसपास कहीं एक खजाना छिपा दिया है। उस खजाने की रक्षा करने के लिए उसने पहेलियों और जालों का जाल बिछा दिया। उसने दरबारियों को चुनौती दी कि वे उस खजाने को ढूंढें, लेकिन शर्त ये थी कि खजाना ढूंढते समय जालों को भी पार करना होगा।
Birbal ने मुस्कुराते हुए चुनौती स्वीकार कर ली। उसने अपने दोस्तों से कहा कि यह सिर्फ Akbar का खेल नहीं है, इसमें जरूर कुछ गहरा रहस्य छिपा है। महल के बागीचे में पहला सुराग एक पत्थर पर खुदा हुआ था, जहां दो छायाएं मिलती हैं, वहां खजाने की राह शुरू होती है। ये सुनते ही Birbal ने तुरंत गार्डन का विश्लेषण किया और उस जगह पर पहुंच गए जहां दो बड़े पेड़ों की छायाएं एक दूसरे से मिल रही थीं। वहां उन्होंने एक और सुराग पाया, जो एक पहेली थी। अगर दिन की जगह रात हो जाए और रात की जगह दिन, तब मिलेगा खजाने का दूसरा कदम। ये पहेली तीर भड़काने वाली थी, लेकिन Birbal को समझते देर नहीं लगी। वह जानते थे कि महल में एक जगह ऐसी है जहां दिन के समय अंधेरा रहता है और रात के समय उजाला। जब वह उस गुप्त जगह पर पहुंचे तो उन्होंने देखा कि वहां एक कंकाल बैठा था। Akbar के जाल में पहला डरावना ट्विस्ट था। कंकाल को देखने के बाद दरबारियों ने डर के मारे पीछा करना छोड़ दिया, लेकिन Birbal ने हिम्मत नहीं हारी। कंकाल के पास एक और सुराग था। इस कंकाल के पास न बैठ, अपने अतीत को भूल मत, क्योंकि खजाना वही है जहां तुम्हारा सबसे पहला सवाल था। Birbal ने सोचा और सोचा। तब उसे याद आया कि Akbar ने पहली बार उसी दरबार में उनसे कोई पहेली पूछी थी और इसी सुराग को पकड़कर वह दरबार की उसी जगह पहुंचे। वहां जाते ही जमीन में दरारें आने लगीं और नीचे एक खुफिया तहखाना खुल गया। अंदर घुसते ही एक भयानक सन्नाटा था और Birbal के सामने काले रंग का एक दरवाजा था। उस दरवाजे पर लिखा था, सही जवाब देने पर ही तुम इसे पार कर सकोगे। दरवाजे के ऊपर एक सवाल था, जिसे कोई देख न सके और उसे बिना देखे कोई रह न सके, वह क्या है? Birbal ने सोचा और जवाब दिया, अंधेरा। दरवाजा खुल गया और अंदर एक छोटा सा कमरा था। कमरे में वह रहस्यमयी खजाना रखा था, लेकिन उसमें से सिर्फ एक पुरानी तस्वीर और एक चिट्ठी मिली। चिट्ठी में लिखा था, तुमने जीत तो ली, पर असली खजाना तुम्हारी बुद्धिमानी और साहस है। Birbal मुस्कुराए और सबको देखकर बोले, Akbar का खजाना मिल गया। सबकी हंसी छूट गई और Akbar ने कहा, तुम तो सच में नायाब हो Birbal. इस कहानी की शिक्षा यह है कि असली खजाना भौतिक संपत्ति में नहीं, बल्कि बुद्धिमत्ता, साहस और धैर्य में होता है। Birbal की समझदारी और बहादुरी ने उसे हर चुनौती पार करने में मदद की, जिससे ये पता चला कि कभी-कभी सबसे बड़ा इनाम हमारे भीतर के गुण।